तो पहला टॉपिक है importance to businessman. Businessman को इससे क्या बेनिफिट होने वाला है। पहली बात, अट्रैक्ट न्यू कस्टमर्स। जब भी हम sales promotion की एक्टिविटीज करते हैं, छूट देते हैं, डिस्काउंटेड कूपन देते हैं, रिबेट देते हैं, नए-नए ऑफर लॉन्च करते हैं, अल्टीमेटली कुछ कस्टमर्स ऐसे होते हैं जिन्होंने अब तक हमारा प्रोडक्ट नहीं खरीदा होता, मतलब नए कस्टमर्स। तो नए कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने का एक बहुत बड़ा बेनिफिट businessmen को मिल जाता है और वो नए कस्टमर्स भी हमारी कंपनी से जुड़ जाते हैं, हमारा प्रोडक्ट यूज करना स्टार्ट कर देते हैं। तो कहीं ना कहीं नए कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने का एक उचित अवसर होता है, वो उचित अवसर हम sales promotion के थ्रू फायदे में ले लेते हैं। तो sales हमारी इंक्रीज हो जाती है, नए कस्टमर्स हमारे साथ जुड़ जाते हैं। दूसरी बात है अट्रैक्ट मिडलमैन। मिडलमैन के अंदर डिस्ट्रीब्यूटर्स, होलसेलर, रिटेलर, एजेंट, ये सब आते हैं। कुछ लोगों ने तो एजेंसीज ले रखी होती हैं और कुछ एजेंसीज लेना चाहते हैं। तो जिन लोगों ने एजेंसी ले रखी होती है, हम उन लोगों के लिए भी ऑफर निकालते हैं ताकि वो भारी मात्रा में स्टॉक प्रोडक्ट का कर लें। कुछ डिस्ट्रीब्यूटर ऐसे होते हैं जो डिस्ट्रीब्यूटर बनने की इच्छा रखते हैं, हम उन लोगों के लिए भी डिस्काउंटेड कुछ ना कुछ निकालते रहते हैं, कुछ ना कुछ ऑफर नए डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए भी निकालते हैं। इससे वो भी अट्रैक्ट होकर हमारी कंपनी के साथ जुड़ जाते हैं। जो पहले वाले डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं वो भारी मात्रा में स्टॉक उठा सकते हैं और जो नए डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं उनको भी कहीं ना कहीं बेनिफिट मिल ही जाता है, वो भी हमारे साथ कनेक्ट हो जाते हैं। तीसरा है demand in the off season. हमें पता है हम प्रोडक्ट बनाते हैं, मान लो सीजनल, मौसम के अकॉर्डिंग हमने प्रोडक्ट बनाया। अब प्रोडक्ट की सेल ऑफ सीजन में तो होगी नहीं। अब ऑफ सीजन में अगर हमने सेल करनी है तो क्या करना होगा, या तो प्राइस कम करना होगा, ऑफर निकालना होगा, कोई डिस्काउंटेड कूपन देने होंगे, प्रतियोगिताएँ कस्टमर्स की आपस में करानी होगी, कुछ ऐसे ऐसे ऑफर देने होंगे ताकि हमारा प्रोडक्ट ऑफ सीजन में भी सेल हो जाए। तो ऑफ सीजन में sales करने के लिए sales promotion की जो भी एक्टिविटीज होती हैं वो businessmen को काफी हेल्प करती हैं, क्योंकि ऑफ सीजन में भी हम अपनी सेल को कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर ऑफ सीजन में भी हम सेल कर जाते हैं तो हमारा कहीं ना कहीं Business में प्रॉफिट होता ही है और businessmen सेटिस्फाई रहते हैं। आगे है हमारा टॉपिक मोटिवेटिंग, मोटिवेटिंग सेल्समैन।
हमने मान लो डिस्काउंट निकाल रखा है या कोई ऑफर दे रखा है, एक के साथ दो प्रोडक्ट खरीदो। अब सेल्स पर्सन, सेल्समैन क्या करते हैं, पर्सनल सेलिंग भी कर रहे होते हैं। डिस्ट्रीब्यूटर्स, मिडलमैन, रिटेलर कस्टमर के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में होते हैं। अगर हमने ऑफर निकाला हुआ है तो डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए, रिटेलर्स के लिए कस्टमर को प्रोडक्ट सेल करना और भी आसान हो जाएगा। तो sales प्रमोशंस की वजह से कहीं ना कहीं मिडलमैन को मोटिवेट करना आसान होता है, क्योंकि मिडलमैन बहुत ज्यादा मोटिवेट होते हैं। अब मिडलमैन सोचकर देखिए, एक तो नॉर्मल एक प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, एक उनको हम मोटिवेट करें कि तुम प्रोडक्ट सेल करो, कस्टमर्स को बोल दो एक के साथ एक फ्री है, तो अल्टीमेटली सेल्स पर्सन क्या करेंगे, पर्सनल सेलिंग करते हुए, रिटेलर बनते हुए, रिटेलर बन, बनकर कस्टमर्स को प्रोडक्ट सेल करते हुए उनको काफी सारा मोटिवेशन मिलने वाला है और सेल्स को इंक्रीज करने में हमारी बहुत हेल्प करेंगे। पांचवी बात, फेसिंग कंपटीशन। अब कंपटीशन का जमाना है, हमने sales promotion की टेक्निक्स फॉलो नहीं की। सामने वाली कंपनीज क्या करती हैं, sales promotion की काफी सारी टेक्निक्स को फॉलो करती हैं। हम अगर टेक्निक्स को फॉलो नहीं करते, डिस्काउंटेड कूपन नहीं देते, प्राइस कम नहीं करते, एक के साथ एक फ्री नहीं देते प्रोडक्ट, तो हम कंपटीशन में से हार जाएंगे, हमारा प्रोडक्ट सेल नहीं हो पाएगा, कंपनी हमें बंद करनी पड़ सकती है। कंपटीशन को फेस करने के लिए मतलब sales promotion businessman को बहुत हेल्प करता है।